इससे फरार होने के बाद हमारे बेटे को फिर से काल कोटरी में भेज दिया गया और तुम कुछ नहीं कर सके मैं दूसरे किनारे पर उनका इंददार ही करता रहे गया सर कल रात को जो कुछ भी हुआ वो निरन्यन के गलती के वज़े से हुआ अगर वो उस एसीपी के बेटे को साथ में लेके नहीं भगता तो उसका भाई वहाँ पर कभी नहीं पहुच था कौन भाई कौन पहुच गया वहाँ देवा है रो मुझे पता आपके और कानून के बीच में जंग चल रही है आप कानून तोड़ें या कानून आपको इसे मुझे कोई मतलम नहीं मैं यहां सिर्फ इतना समझाने आया हूं कि दुबारा इस जंग में मेरे भाई को खसीटने की कोशिश मत कीजेगा परना कानून मुझे अप हाती को धंगाना अच्छा नहीं लगता पर खुरदार चूटी होती तो बहुत छोटी है शोबरात साहब लेकिन अगर हाती के कानों तक पहुच जाए तो उसकी मौत का कारव बच जाती है और आप अपनी जिस हैसियत की बात कर रहे हैं ना उस हैसियत को बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ मैं बहुत अमीर करोड़ पती हैं आप लेकिन अपने बेटे की सिंदगी बचाने के लिए भिकारी बनकर मेरे बाबुजी के सामने भीक मांग चुके हैं आप सुना है ये हाथ मेरे बाबुजी के केरे बाद तक भी बाच चुके हैं तस पंदरा मिरट लोहे के बज़न उठाकर कसरत कर लेने से ये मत समझीए कि आप बहुत मस्पूत हो गए हैं मैं हर तिन पंदरा घंटे पिछले पंदरा सालों से सिर्फ लोहे का काम कर रहा हूँ और लोहे से जब शीशा टकराता है तो उसके इतने टुकड़े हो जाते हैं कि किनना मुश्किल हो जाता है अंग्रेजी में एक कहवत है एंगर किसी और को सुनाना मैं सिर्फ एक जुबान समझता हूँ हिंदुस्तानी और उसमें एक कहवत है सौसुनार की और एक लोहार की मेरा भाई मेरी मा के जीने का सहारा है और अपनी मा को उसकी जिन्दगी लोटाने का बादा किया है मैंने उसकी जिन्दगी जीनने की कोशिश करने वाले की सांसे उसके ही सीने में दफन कर दूँगा मैं याद रखना सर अगर आप कहे तो नहीं माइकल मैं तो समझता था कि इसका पाप ही नाग है लेकिन ये हराम जादा तो कोब्रा निकला